ओम नमः शिवाय। तंत्र के रचयिता भगवान शिव को मेरा नमस्कार है। आज मैं आपको बताऊंगा एक ऐसा प्रभावी मोहिनी मंत्र जो कि स्वयं नारायण का है। एक ऐसा मंत्र जो कि लाखों सालों से आपके सामने था, लेकिन आपने कभी इसको ध्यान से देखा ही नहीं। एक ऐसी विचित्र माया जो कि इस संसार में है और कुछ जानकार ही इसके बारे में जानते हैं। मैं आपको बता दूं कि मेरे साथ जो है बहुत ही विचित्र घटनाएं घटती रहती हैं, क्योंकि मुझे नहीं पता मैंने कितनी साधनाएं कर ली और मैं बचपन से ही साधनाएं कर रहा हूँ और मैं मैंने कभी इनका रिकॉर्ड नहीं रखा कि मैंने इतनी साधनाएं कर ली हैं। बस मैं करता रहता हूँ और मुझे नहीं पता होता मैंने कौन-कौन सी साधनाएं कर ली। लेकिन कई बार ऐसा हो जाता है कि जिस स्थान पर मैं साधनाएं करता हूँ वो सिद्ध हो जाते हैं और उसका पता मुझे तब चलता है जब मैं उस जगह से विमुख हो जाता हूँ और कहीं और जाता हूँ। ऐसा ही एक स्थान था, मतलब था नहीं, अभी भी है, वो मेरा पहला घर था। तो मैं वहाँ पर जो है साधनाएं करता था, मंत्रों का जाप करता था, उनके बारे में अध्ययन करता था और हवन इत्यादि करता रहता था। तो ये इतना अत्यधिक हो गया था कि मुझे खुद भी याद नहीं कि मैंने कितनी असंख्य बार इस साधना को किया, यंत्रों को, मंत्रों को सिद्ध किया। तो जिस स्थान पर मैं करता था, मुझे ऐसा अब लग रहा है जैसे कि उस स्थान पर कुछ ऊर्जाएं आ गई हैं, पॉजिटिव ऊर्जाएं। आप यकीन मानिए, जो मेरा घर का मंदिर है वो इतना पवित्र हो गया है कि आप, मैं आपको अगर अभी कुछ भी कहूँगा तो शायद ही आप उन बातों पर विश्वास करें, लेकिन मुझे महसूस होता है कि वहाँ पर जो है दिव्य शक्तियाँ हैं। आपको एक वाक्य सुनाता हूँ। एक बार मैं अपने क्लाइंट्स के साथ हिमाचल में गया, तो मुझे एकांत स्थान चाहिए होता है जब भी कोई साधना करते हैं, तो हम जंगल में निकल पड़े। जंगल में हमने एक उचित स्थान देखा और वहाँ पर जो है पंचमुखी गणेश की हमने मूर्ति ली थी, एक जो ब्रास में होती पीतल में, और उस मूर्ति का हमें कुछ भी नहीं पता था कि ये कहाँ से आई है, किसने बनाई। वो जैसे आर्टिकल्स मिलते हैं आजकल बाज़ार में, हमने ऐसी उठा ली थी। तो हमने वहाँ पर यज्ञ किया और उसके बाद रात होने लगी तो हम वहाँ से चल दिए। तो जो मेरी क्लाइंट थी वो आधे रास्ते में आकर मुझे बताती है कि गुरुजी, मुझे अभी अभी एक सपना आया और उसमें जो गणेश जी हैं वो मुझे कह रहे हैं कि मुझे जंगल में क्यों छोड़ के जा रहे हो, मुझे अपने साथ लेके जाओ। तो फिर मुझे या, याद आया कि वो जो पंचमुखी गणेश जी की मूर्ति थी वो वहीं रह गई है। एकदम से मैं वहाँ गया और वहाँ से उनको अर्जित किया और उनको मैंने आज तक संभाल के रखा हुआ है। तो देखिए, ऐसा कैसे हो सकता है कि एक मूर्त जो है वो आपको बताए कि मैं जंगल में हूँ, मुझे यहाँ से लेकर जाओ, और ये मेरे साथ हुआ है। उस दिन के बाद से वो जो मूर्त है वो मेरे मंदिर में स्थापित है, मैं आपको कभी दिखाऊंगा। और वो इतना चमत्कारी है कि मैं कितना भी इसके बारे में कहूँ वो कम है, क्योंकि वो सिद्ध हो गई और हमें मुझे पता ही नहीं था कि ये सिद्ध हो गई है, क्योंकि हम तो यज्ञ कर रहे थे किसी और कार्य के लिए, लेकिन वहाँ पर जो है जो आवाहन था गणेश जी का वो उस मूर्त में हुआ और वो वहाँ पर विराजमान हो गए। बहुत ही बड़ी बात है, छोटी बात नहीं है कि कोई मूर्ति आपसे बात करे। ऐसा अनेक बार मेरे साथ होता है कि रात को जब मैं सोता हूँ, वैसे मेरी नींद जो है वो बहुत कम होती है, मैं रात को भी जागता रहता हूँ, कुछ लिखता रहता हूँ, अपनी नई बुक्स पर रिसर्च करता रहता हूँ, इनमें क्या डालें क्या ना डालें, और ऐसे ऐसे मंत्र जो हैं वो मैं सजोता रहता हूँ। रात को भी मैं मोस्टली यही काम करता हूँ। तो एक बार क्या हुआ कि मैं सोया और मुझे एक सपना आया, जैसे कि देवऋषि नारद जो हैं वो मुझे नाव में बिठाकर कहीं ले जा रहे हैं, और आगे जो है मैं देखता हूँ कि एक वट वृक्ष या फिर कोई पीपल जैसा पेड़ था, उसकी जटाएं जो हैं वो लटकी हुई थी और उनके नीचे जो गणेश जी हैं वो कुछ लिख रहे थे और बैकग्राउंड में एक म्यूज़िक बज रहा था जिसमें कि मंत्रों का गुम्फन हो रहा था। मैं अचंभित कि ये कैसे हो रहा है, ये जो मंत्र है मुझे सारे याद हैं। उस समय पर वो सारे मंत्र मुझे याद थे और मैं आपको बताऊं वो सारे जो मंत्र थे वो सिद्ध मंत्र थे, उस समय मुझे याद था। लेकिन जब मेरी आँख खुली तो मुझे एक भी मंत्र याद नहीं, किंतु एक मंत्र जो उस समय पर गाया जा रहा था वो मुझे याद रह गया। लेकिन और भी कई मंत्र ऐसे थे जो मुझे याद नहीं रहे। और आपको मैं बता दूं कि जब मंत्रों की दीक्षा दी, दी जाती है या फिर जब ऐसा अलौकिक ज्ञान आपके पास आता है तो वो आपको पुस्तकों में नहीं मिलेगा, ये आपको स्वयं के अध्ययन से मिलेगा, साधनाओं में मिलेगा। और साधनाओं में जब मंत्र मिलते हैं तो वो ऐसे ही आते हैं, स्वप्न के माध्यम से। कभी कोई गुरुजी आए वो आपको बता दें, कभी ऐसे ही आपको ख्याल आ जाए।
कुछ भी हो सकता है, कहीं से भी मंत्र मिले उसको अर्जित कीजिएगा। तो मैं आज आपको बताऊंगा गणेश जी के वहाँ से जो मुझे मंत्र मिला था। और गणेश जी से जो है मेरा नाता बहुत पुराना है। कई बार ऐसा भी होता है कि सपनों में गणेश जी आके हवन कर रहे होते मेरे घर में, और फिर जो है मैं उनके सामने बैठकर दीक्षा ले रहा होता हूँ, मुझे पढ़ा रहे होते हैं। तो बड़े अजीब अजीब से सपने, और ऐसे भी सपने आते हैं जिसमें कि प्रलय आई हुई होती है। तो उनको छोड़िए, आज जो है जो मैं मंत्र बता रहा हूँ ये मुझे उस रात में, क्योंकि मुझे ये मंत्र तो याद ही था, लेकिन कुछ मंत्र ऐसे भी थे, मैं तो ऐसा भी सोचता हूँ कि कई बार कि सोते सोते मैं लिख सकता अगर, तो आज तक तो पता नहीं कितने मंत्र मैं लिख लेता, तो मुझे याद नहीं रहते हैं। लेकिन एक मंत्र जो है मुझे याद रहा था, वो है वासुदेव का क्लीम कृष्णाय नमः। बहुत ही पावरफुल मंत्र है। यदि इसका आप जाप करते हैं तो वासुदेव की ऐसी कृपा आप पर हो जाएगी कि आपके भंडार भर देगी। भंडार भर देना ये नहीं है कि बस पैसा ही सब कुछ होता है, इसमें आपको हेल्थ वेल्थ सब कुछ मिलेगा। जो भी इस जीवन में आपके लिए आवश्यक है, जो अनिवार्य है, वो सब आपको मिलेगा। और ये मंत्र इतना चमत्कारी है कि जितनों को मैंने दिया है इसने अपना काम बखूबी किया है। और इतना अलौकिक होता है वो क्षण कि मैं आपको बता नहीं सकता। मैं जब सुबह उठता हूँ तो कुछ उस सपन से मुझे कुछ मिलता है तो मैं बड़ा ही, मुझे गौरव होता है कि मेरे गुरुदेव आते हैं मेरे सपने और मुझे बताते हैं कि ऐसे ऐसे ये मंत्र है। और कई बार तो ना ऐसे ऐसे मंत्र होते हैं जिनको मैं लिखना चाहता हूँ, वो मुझे सामने से बता रहे होते हैं, लेकिन मैं याद नहीं रख पाता हूँ। सुबह उठते ही साथ वो गायब हो जाते हैं, क्योंकि संस्कृत जो है उनके जो मंत्र है वो लंबे लंबे से होते हैं और मुझे याद नहीं रहते। अगर कुछ ऐसा हो कि मैं उसे रिकॉर्ड कर लूँ, जैसे फ़ोन में रिकॉर्ड करते हैं, तो तो बहुत बहुत सारे मंत्र मैं आपको दे सकता हूँ। लेकिन जो कुछ एक मंत्र जो मैंने सुने होते हैं, जो मुझे याद रहते हैं, सिर्फ वही मुझे याद रहते हैं। बाकी जो मंत्र हैं वो मैं याद नहीं कर पाता हूँ। लेकिन आगे से मेरी कोशिश रहेगी कि मैं एकदम से जैसे ही उठूँ तो उन मंत्रों को कहीं लिख लूँ, क्योंकि ऐसा भी होता है कई बार कि मुझे दोपहर तक तो याद रहते हैं और मैं आलस कर देता हूँ लिखने का, और फिर वो गायब हो जाते हैं। लेकिन ये जो मंत्र है ये बड़ा ही पावरफुल मंत्र है, मैंने इसके बारे में बहुत पढ़ा है और इसकी दीक्षा जो है मुझे स्वप्न में मिली है कि इसको किस तरह से प्रयोग करना है। तो आपको कुछ नहीं करना है, वासुदेव का स्मरण करें और इस मंत्र को जो है जपना शुरू कर दें, तो उनकी कृपा दृष्टि जो है वो आप पर हो जाएगी। और ये मंत्र सिर्फ प्रेम के लिए नहीं है, ये है इस भवसागर से पार का मंत्र, जो कि आपको इस भवसागर से पार कर देगा। किसी भी तरह की परेशानी हो, चाहे कोर्ट कचहरी हो, आपका प्यार आपसे रूठ गया हो, मार्क्स अच्छे चाहिए एग्ज़ाम्स में, और कोई बीमारी, कोई रोग जो है आपको ग्रसित कर दिया हो किसी ने <clears throat> या फिर किसी ने काला जादू कर दिया हो, तो भी इस मंत्र को सटीक तरीके से लगाया जा सकता है। और विधि बड़ी ही सरल है। बस उस परमेश्वर को याद करते हुए, उस जगत गुरु को याद करते हुए, उनकी स्तुति करते हुए इस मंत्र का जो है जाप करते रहें। कितना भी कीजिए, कोई ऐसा नहीं है कि आपको इतने ही करनी है। जितना आप कर सकें, चाहे तो पूरे दिन करते रहिए। जितना अधिक करेंगे उतना अधिक लाभ होगा। तो एक वासुदेव ही ऐसे हैं जो कि इस जगत में आए और <clears throat> आगे भी आएंगे और इस जगत का जो है जानते हैं कि ये जगत कैसा है, किस तरह से ये काम करता है, तो वो आपकी मदद करने में तत्पर रहेंगे इस कलयुग में। इस मंत्र को कीजिएगा और फिर मुझे बताइएगा कि कितनी जल्दी इसने आपके जो है काज संवार दिए हैं। आप अगर कुछ पूछना हो तो मुझे कॉल कर सकते हैं triple nine two eight four सोलह पच्चीस पर। आप मुझे ईमेल भी कर सकते हैं info at the rate Mohini Vidya dot com पर। जय श्री कृष्णा।